खबर Indore से है, जहां Indore में ग्यारहवीं में पढ़ने वाली Doctor की बेटी ने फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। छात्रा को कोचिंग के दो स्टूडेंट ने सिगरेट पीते देख लिया था। उन्होंने छात्रा के फोटो खींच लिए थे और वे उसे ब्लैकमेल कर रहे थे। छात्रा ने एक दिन पहले पूरी बात अपने पिता को बताई थी, लेकिन फिर भी उसे फोटो वायरल होने का डर था। इसी बात से वह Depression में थी। राजेंद्र नगर टीआई मनीष डाबर ने बताया, हिरण्या पुत्री Doctor केशव लोन खेड़े ने रविवार देर शाम फांसी लगाकर Sucide कर लिया। वह मालवा कन्या स्कूल में ग्यारहवीं क्लास में पढ़ती थी। घटना के वक्त छात्रा के पिता और मां घर से बाहर गए थे। दस साल की छोटी बहन और चार साल का भाई बिल्डिंग के नीचे खेल रहे थे। इसी दौरान हिरण्या ने यह कदम उठा लिया। शाम को जब माता पिता वापस आए तो उन्होंने हिरण्या को फंदे पर लटके देखा। पिता बच्चों के Doctor हैं, मां बड़वानी में सरकारी अस्पताल में नर्स है। वह हर शनिवार Indore आती थी और सोमवार सुबह लौट जाती थी। टीआई ने कहा, पुलिस जांच कर रही है। परिवार के बयान के बाद संबंधित स्टूडेंट के खिलाफ कार्यवाही की जाएगी। शनिवार को हिरण्या ने अपने पिता को बताया था कि वह कोचिंग से निकलने के बाद अपने दोस्तों के साथ सिगरेट पी रही थी। इसी दौरान कोचिंग में साथ पढ़ने वाले एक छात्र और छात्रा ने उसके फोटो ले लिए। वे उन फोटोज को पापा मम्मी को बताने की धमकी दे रहे थे। उसकी बात सुनकर पिता ने उसे थोड़ा डांटा और आगे से ऐसा नहीं करने के लिए समझाया। उन्होंने हिरण्या को माफ कर दिया था। पिता ने बताया, उसे डर था कि दोस्त उसके फोटो सोशल मीडिया पर वायरल कर देंगे। इसी बात को लेकर वह Depression में थी।